हेलो नमस्कार दोस्तों, उत्कर्ष परिवार में आप सब लोगों का दिल खोल के स्वागत है। जी हाँ मेरे दोस्तों, आज की क्लास के अंदर एक ऐसा टॉपिक डील करेंगे जो 101% हर एग्जाम में देखा जाता है और कुछ ऐसे तरीके के साथ में डील करेंगे कि वो हमेशा जो कंफ्यूजन होता है वो आज के बाद कभी भी नहीं देखने को मिलेगा। तो कौन सा टॉपिक होने वाला है ऐसा, तो नाम तो सुना ही होगा मेरे दोस्तों, सूचर। हाँ, sutures and it's type. Suture यानी धागे क्या होते हैं, अपने सर्जिकल जो भी प्रोसीजर होते हैं उनमें किसी भी दो बॉडी कैविटी जो अलग-अलग हो रखी है उन्हें एक करने के लिए अपने को थ्रेड या धागा काम में लेते हैं, सूचर काम में लेते हैं, टांके काम में लेते हैं। वो sutures कौन-कौन से प्रकार के होते हैं और कैसा क्या देखने को मिलेगा उनके बारे में बात करेंगे। तो सबसे पहले आपको पता होना चाहिए sutures होते हैं दो प्रकार के, एक होते हैं एब्जॉर्बेबल और दूसरा होता है नॉन एब्जॉर्बेबल। एब्जॉर्बेबल का मतलब वो धागे जो घुलनशील होते हैं, शरीर में घुल जाएंगे। तो पहले धागा का नाम बता रहा हूं मैं आपको, जिन्हें बोलेंगे एब्जॉर्बेबल। क्या बोलोगे? एब्जॉर्बेबल sutures बोले जाते हैं। एब्जॉर्बेबल का मतलब घुलने वाले। एब्जॉर्बेबल का मतलब क्या देखने को मिलेगा? घुलने वाले। वो धागे जो हमारी बॉडी में घुल जाएंगे कुछ समय बाद में, हाँ सही हो जाएंगे, हमें उन धागों को खोलने की जरूरत नहीं होती है। सर ये एब्जॉर्बेबल sutures कितने प्रकार के होते हैं? दो प्रकार के। एब्जॉर्बेबल sutures कितने प्रकार के? दो प्रकार के। अब दो प्रकार कौन से देखने को मिलेंगे? तो एक होता है मेरे दोस्तों जिन्हें बोला जाता है मोनोफिलामेंट। क्या बोला जाता है? मोनोफिलामेंट बोला जाता है। और दूसरे sutures होते हैं उन्हें नाम देते हैं मल्टीफिलामेंट। दूसरे होते हैं उन्हें क्या नाम देते हैं मेरे दोस्तों? तो जवाब देना मल्टीफिलामेंट बोला जाता है। मोनोफिलामेंट का मतलब वो धागा जिसमें सिर्फ एक ही धागे से sutures बने हैं, वो sutures जो सिर्फ एक ही धागे से बना, एक ही थ्रेड से बना, जैसे कि मान लीजिएगा ये, ये क्या कहलाएगा? मोनोफिलामेंट। वहीं पे मल्टीफिलामेंट का मतलब एक धागा, एक के ऊपर एक लपेटा हुआ, इसके ऊपर एक और लपेटा हुआ। जैसे कि आपको पता है ना लड़कियां अपनी चोटी को कैसे बनाती है, वैसे खूब सारे धागों से मिलकर बना होता है वो मल्टीफिलामेंट। अब जो मोनोफिलामेंट होता है इसी को आप नाम दे सकते हो monobraided. Monofilament is also known as monobraided और multifilament is also known as multi braided. Braided का मतलब चीजों से मिलकर के बनना। जो अब मोनोफिलामेंट एक ही धागा देखने को मिलेगा, एब्जॉर्बल घुलने वाला। सर इसके क्या एग्जाम्पल देखने को मिल सकते हैं? तो इसका एग्जाम्पल पहला आप लिख सकते हो केटगट। क्या लिख सकते हो मेरे दोस्तों? केटगट। sutures का नाम है केटगट। केटगट दो प्रकार के होते हैं, एक होता है प्लेन केटगट और दूसरा होता है क्रोमिक केटगट। दूसरा कौन सा देखने को मिलता है? क्रोमिक केटगट। दूसरा सर इसके अलावा अगर नाम देखें तो एक नाम सुना होगा पीडीएस। पीडीएस को बोला जाता है पोली, क्या बोलोगे मेरे दोस्तों? पोलीडायक्सोन।
पोलीडाइक्सोन बोला जाता है। क्या बोलोगे? हाँ, पोलीडाइक्सोन नाम सुना होगा। जी हाँ, पोलीडाइक्सोन बोल दो, पीडीएस बोल दो, या इसी को कोलेजन बोला जाता है। इसी को क्या बोलते हो? कोलेजन। नेक्स्ट एक sutures आता है जिसे नाम देते हो मोनोक्रिल। क्या नाम दोगे? मोनोक्रिल नाम देते हैं। कौन सा sutures बोलते हैं? मोनोक्रिल। सर ये मोनोक्रिल का और कोई नाम है पोलीग्लाइकेप्रोइक एसिड। इसी को क्या बोला जाता है? नाम दिया जाता है पोलीग्लाइकेप्रोइक एसिड। तो ध्यान रखिएगा, आपको मैं पढ़ा रहा हूं एब्जॉर्बल sutures, वो धागे जो घुल जाते हैं। दो प्रकार के होते हैं, मोनोफिलामेंट और मल्टीफिलामेंट। मोनोफिलामेंट में पहला नाम लिखा है केटगट। केटगट आपका sutures लिया गया सिप की गट से। हाँ मेरे दोस्तों, सिप की गट से, इंटेस्टाइन से प्राप्त है, प्लेन होता है और क्रोमिक होता है। दूसरा प्लेन वाला पंद्रह एक दिन में घुलेगा और ये क्रोमिक वाला लगभग नब्बे दिन। नेक्स्ट पीडीएस पोलीडाइक्सोन जिसे कोलेजन भी बोलते हैं और मोनोक्रिल जिसे पोलीग्लाइकेप्रोइक एसिड बोला जाता है। दूसरी साइड में आपके सामने लिखा हुआ है सर मल्टी फिलामेंट। मल्टी फिलामेंट का मतलब एक से ज्यादा से मिलकर के बना रहेगा। इसका एग्जाम्पल क्या देखने को मिलेगा? तो बोलोगे वाइक्रिल। क्या बोलोगे? वाइक्रिल बोला जाता है। और दूसरा होता है मेरे दोस्तों वाइक्रिल रैपिड। दूसरा क्या देखा जाता है? वाइक्रिल रैपिड। तो वाइक्रिल जो रैपिड होता है उसे बोला जाता है पोलीग्लाइकेटिन। क्या बोला जाता है? पोली ग्लाइकेटिन बोला जाता है। और यहां का इसको जो वाइक्रिल होगा उसे क्या बोला जाएगा? तो जवाब क्या दे सकते हो? पोली ग्लाइकिलिक एसिड। ध्यान रखिएगा, एक एक चीज को समझते जाएगा। अगर एग्जामिनर पूछे मल्टी फिलामेंट यानी एक से ज्यादा चीजों से मिलकर के बनने वाला वो धागा जो हमारे शरीर में घुल जाएगा, नाम है वाइक्रिल। वाइक्रिल को बोला जाता है पोलीग्लाइकिक एसिड। क्या बोलोगे? पोलीग्लाइकिक एसिड बोला जाता है। वाइक्रिल रैपिड को क्या बोला जाता है? पोलीग्लाइकेटिन बोला जाता है। नेक्स्ट जो मोनोक्रिल होता है उसे पोलीग्लाइकेप्रोइक एसिड बोला जाता है। पीडीएस को पोलीडाइक्सोन बोलते हैं या कोलेजन, और केटगट को प्लेन और क्रोमिक केटगट नाम से जाना जाता है। सर याद करने का तरीका बताओ तो घुलने वाले में जी आएगा, जिस भी sutures के नाम में जी आएगा वो घुल जाएगा। हाँ जी, जिस भी sutures में क्या आएगा? जी आएगा, वो घुल जाएगा। तो ध्यान रखिएगा, इसके आगे छाप लीजिएगा अच्छे अक्षरों में कि जी आने वाला, अरे क्या लिखोगे? जी वाले क्या देखने को मिलेंगे? घुल जाएंगे। क्या हो जाएगा? घुल जाएंगे। जिस भी sutures में जी आएगा वो घुल जाएंगे। सर जी कहां पढ़ना है? तो केटगट में जी आया। पोलीडाइक्सोन के अंदर जो एक्स होता है, एक्स का प्रोनाउंसिएशन जी होता है। सर जो कोलेजन होता है, कोलेजन में भी जी होता है। नेक्स्ट इसमें लिखा है पोलीग्लाइकेप्रोइक एसिड में जी होता है। वाइक्रिल के अंदर पोलीग्लाइकिक एसिड बोलोगे जी आएगा, और वाइक्रिल रैपिड के अंदर पोलीग्लाइकेटिन आएगा। पोलीग्लाइकेटिन में भी क्या देखने को मिलेगा? जी।
तो ध्यान रखिएगा, जिस भी sutures मटेरियल में जी आएगा वो क्या हो जाएगा, घुल जाएगा, और जिसमें जी नहीं आएगा वो नहीं घुलेगा। तो एब्जॉर्बल के Types कंप्लीट हुए। दूसरे नंबर बात करते हैं कौन से sutures होंगे जिन्हें बोला जाता है नॉन एब्जॉर्बेबल। क्या बोलोगे? नॉन एब्जॉर्बेबल। दूसरे जो sutures के टाइप है मेरे दोस्तों जिन्हें बोला जाता है नॉन एब्जॉर्बेबल, यानी वो sutures मटेरियल जो नहीं घुलेंगे। क्या देखने को मिलेंगे? जो नहीं घुलेंगे। इसके आगे लिख सकते हो नहीं घुलेंगे, नहीं घुलने वाले। नहीं घुलने वाले मतलब इसको समय अंतराल के बाद में खोलना पड़ेगा। हाँ, समय अंतराल के बाद खोलना पड़ेगा। ये कितने प्रकार के? दो, मोनोफिलामेंट और मल्टीफिलामेंट। तो इसको भी डिवाइड कर सकते हो, एक लिख सकते हो मोनोफिलामेंट, मोनोफिलामेंट्स, और दूसरा नाम क्या लिख सकते हो? मल्टीफिलामेंट्स, मल्टीफिलामेंट्स। ध्यान रखिएगा, इसके अंदर बात करते हैं सर ये जो मोनोफिलामेंट्स होता है कौन सा आएगा इसका एग्जाम्पल, तो आप इसके अंदर इसका एग्जाम्पल क्या छाप सकते हो मेरे दोस्तों, पॉलीविनाइलिडीन फ्लोराइड, जिसे क्या लिख सकते हो, पीवी, पॉलीविनाइलिडीन फ्लोराइड, पीवीडीएफ बोला जाता है। चलेगा, कहीं जी आया कहीं पे जी नहीं देखने को मिला। सर दूसरा नाम देख सकते हो इसके अंदर क्या लिख सकते हो, तो प्रोलिन। क्या लिख सकते हो? प्रोलिन। प्रोलिन को क्या बोला जाता है? प्रो प्रोपेलिन। क्या बोला जाता है? प्रो प्रोपेलिन बोला जाता है। सर तीसरा नंबर का अगर इस sutures में बात करते हैं तो और कौन सा देखने को मिल सकता है? नाइलॉन। क्या देखने को मिल सकता है? नाइलॉन। नाइलॉन को क्या बोला जाता है? पॉलीएमाइड, पॉलीएमाइड। ध्यान रखिएगा। इसके अलावा कौन सा देखने को मिल सकता है, तो बोल सकते हो स्टीन, स्टेनलेस स्टील। ध्यान रखिएगा, अगर बात करते हैं आपके सामने मैंने sutures लिखा है नॉन एब्जॉर्बल, वो धागे जो घुलनशील नहीं है, जो नहीं घुलेंगे। मोनोफिलामेंट का मतलब एक एक धागे से बने हैं। पहला नाम लिखा है जिसका मतलब होता है पीवीडीएफ। पीवीडीएफ का मतलब होगा पॉलीविनाइलिडीन फ्लोराइड। क्या बोलोगे? पॉलीविनाइलिडीन फ्लोराइड। दूसरा लिखा है प्रोलीन। प्रोलीन का मतलब होता है प्रो प्रोपेलिन। फुल फॉर्म क्या होगी? प्रो प्रोपेलिन। नेक्स्ट लिख दिया नाइलॉन को क्या बोलते हैं? पॉलीएमाइड या पॉलीएमाइडिन। नेक्स्ट बोल दिया स्टेनलेस स्टील, जो आप स्टेपलर करते हो। मल्टी फिलामेंट धागों से मिलकर के बने रहेंगे, वो कौन से देखने को मिलेंगे? तो जवाब देना है सर, इसका जवाब होगा पॉलीस्टर। क्या देखने को मिलेगा? पॉलीस्टर। और कौन सा देखने को मिल सकता है सर पॉलीस्टर के अलावा? तो आप बोल सकते हो सिल्क।
तो ये वाले sutures नहीं घुलते, इनमें कहीं जी नहीं है। मैंने बोला था जिसमें जी आएगा वो घुल जाएगा। केटगट में जी आया, पॉलीडायोक्सोन में प्रोनाउंसिएशन में जी आया, कोलेजन में जी आया, जी आया, पॉलीग्लाइकेप्रोइक एसिड में आया, पॉलीग्लाइकेक्लिक में आया और पॉलीग्लाइकेटिन में आया। इसको नाइन स्लैश जीरो भी बोला जाता है। क्लियर हो गया। और यहाँ पर कहीं पे जी नहीं आया, नहीं, ये नहीं घुलेंगे। मोनोफिलामेंट को ही मोनोब्रेडेड और मल्टीफिलामेंट को ही मल्टीब्रेडेड बोला जाता है। ये sutures के टाइप हो गए। अब बात कर लेते हैं सर मोनोफिलामेंट को, जो आपने बोला है मोनोफिलामेंट, जो मोनोफिलामेंट्स के बारे में आपने बात बताई और एक साइड में आपने मल्टीफिलामेंट को एक्सप्लेन किया था, मल्टीफिलामेंट्स को एक्सप्लेन किया था, इनमें क्या फर्क होगा तो ध्यान रखिएगा। अब यहां मैंने आपको बोला कि monofilament is also known as, इसको क्या बोला जाता है, also known as monobraided, mono braided. और इसको क्या बोलोगे सर, इसको बोलेंगे also known as multi braided. इसको क्या बोला जाता है सर, इसे बोला जाता है मल्टी ब्रेडेड। ठीक है साहब, ये तो बोल देंगे। नेक्स्ट, जो एक ही धागा जब आप काम में लेते हो वो धागा थोड़ा स्लिपरी ज्यादा होता है, चिकना ज्यादा होता है, तो उसमें नोड ज्यादा लगा, नोड का मतलब गांठ। तो इसके अंदर नेक्स्ट क्या लिखोगे, it require, इसके लिए आपको क्या देखने को मिलेगी, it require eight to nine, eight to nine node. अरे क्या देखने को मिलेगी, आठ से नौ गांठ लगानी पड़ेगी। जब मोनोफिलामेंट धागे की गांठें लगा रहे हो तो आठ से नौ गांठ, कम से कम सात गांठ आपको लगानी ही है, वरना वो खुल जाएगा। चिकना धागा है, फिसल करके खुल जाएगा। और जब एक ही धागा होता है तो उसके बीच में कचरा वचरा नहीं होता है, तो लेस चांसेज ऑफ इंफेक्शन। इसमें क्या देखने को मिलता है, तो लिख सकते हो less chances of infection. Infection के चांसेज क्या होते हैं, बहुत कम होते हैं। किसमें इन्फेक्शन के चांसेज क्या देखने को मिलेंगे सर, बहुत कम देखने को मिलता है मोनोफिलामेंट में। वहीं पे मल्टीफिलामेंट की बात करेंगे, काफी धागे से मिलकर के बांध रखा है तो वो धागा स्लिपरी नहीं होता है, वो आपका कैसा देखने को मिलेगा, ज्यादा स्लिपरी नहीं है। और स्लिपरी नहीं है तो इसके लिए क्या देखने को मिलेगा, it require, इसके लिए सिर्फ आपको क्या देखने को मिलेगा, it require three to four node. इसके लिए आपको सिर्फ तीन से चार गांठ लगाने की जरूरत है। नॉर्मली सर्जन लगाता रहता है एक दो तीन और चार, लेकिन यहां कितनी लगाता है, तो वहां लगभग छह से सात, कम से कम आठ सात तो मिनिमम लगानी, बाकी आठ से नौ लगा सकते हो। और इसमें क्या है, धागों काफी बने हुए हैं, जैसे कि इसके sutures, इसका sutures तो यूं देखने को मिला आपको, इसका sutures क्या है, ये धागा सर इसके ऊपर और धागे के ऊपर धागा, सर इसके ऊपर धागे के ऊपर धागा, ये ऐसा बना हुआ है। तो इनके बीच में कचरा फंस जाता है, और कचरा फंसता है तो इन्फेक्शन के चांसेज रहते हैं। तो क्या लिखोगे, more chances of, more chances of infection. Infection के चांसेज मल्टीफिलामेंट में ज्यादा होता है इन कंपैरिजन मोनोफिलामेंट। तो sutures के टाइप एब्जॉर्बल और नॉन एब्जॉर्बल, मोनोफिलामेंट और मल्टीफिलामेंट। सर अगर बात करते हैं जो आपके sutures मटेरियल होता है, ये आपका ये देखिएगा कि ये आपकी कोई निडल थी और ये निडल के अंदर सर इसे क्या बोला जाएगा, ये निडल की क्या कहलाएगी, तो जवाब देना टिप ऑफ निडल कहलाती है। ये आपका क्या देखने को मिलेगा, बॉडी ऑफ नीडल कहलाएगी। सर इसे क्या बोला जाता है, स्वाज ऑफ नीडल बोला जाता है। और ये क्या देखने को मिलता है सर, इसे थ्रेड बोला जाता है। क्या बोला जाता है, थ्रेड। और ये थ्रेड का क्या देखने को मिल रहा है, एंड पोर्शन। अब नेक्स्ट क्वेश्चन आता है कि भैया जी निडल होल्डर इसे कहां होल्ड करता है, तो टू थर्ड पोर्शन में, टू थर्ड बॉडी के ऊपर, दो तिहाई हिस्से के ऊपर अपन क्या करते हैं, होल्ड किया जाता है निडल होल्डर को, टू थर्ड पोर्शन। तो आपके बनने वाले क्वेश्चन सर ये क्या है, टिप है, ये बॉडी है और ये क्या है, स्वाज है, ये क्या है, थ्रेड है। नर्सिंग ऑफिसर जब सर्जन सूचरिंग करेगा, नर्सिंग ऑफिसर थ्रेड को कहां से पकड़ेगा, तो जवाब देना एंड ऑफ द थ्रेड, ताकि वो कहीं पे नीचे बॉडी पे, मैट्रेस पे या ड्रेप पे कहीं टच नहीं हो, इंफेक्शन नहीं हो। स्वाज क्या है सर, स्वाज इसका एंड पॉइंट है जहां से धागे की शुरुआत होती है। और आपको निडल होल्डर को कहां से पकड़ना है, टू थर्ड से पकड़ना है, ताकि बार बार इस धागे को आपको खोलना नहीं पड़े, वरना आगे लॉकिंग कर दोगे यहां पर निडल होल्डर को तो इतना सा घुसेगा, फिर खोलोगे, फिर और करोगे, दो दो तीन तीन प्रिक होंगे। नेक्स्ट आपका छोटा मोटा नाम एक दो और पूछा जाता है, टेपर क्या होता है, रिवर्स कटिंग क्या होता है, या मेरे दोस्तों कटिंग क्या होता है। तो आपका अगर किसी भी sutures मटेरियल के ऊपर ऐसा ट्रायंगुलर बना हुआ देखने को मिले तो उसे बोला जाता है कटिंग सूचर। उसे क्या बोला जाता है मेरे दोस्तों, कटिंग sutures नाम दिया जाता है। क्या नाम दिया जाता है, कटिंग sutures. चलेगा। अगर उसके ऊपर ऐसा रिवर्स ट्रायंगुलर होता है उसे बोला जाता है मेरे दोस्तों रिवर्स कटिंग। उसे क्या बोला जाता है, रिवर्स कटिंग बोला जाता है, रिवर्स कटिंग sutures. और अगर किसी भी sutures मटेरियल के ऊपर ऐसा राउंड मार्क के साथ में ये डॉट आ जाए तो उसे बोलना टेपर पॉइंट। अरे उसे क्या बोला जाता है, टेपर पॉइंट बोला जाता है। और ये इंडिकेट करता है टेपर पॉइंट, ये करता है tip of the needle. Cutting का मतलब निडल आगे से नीचे से थोड़ी सी कट रहेगी, रिवर्स कटिंग का मतलब एकदम गोल होगा, राउंड बॉडी का मतलब एकदम suture यूं राउंड होता है, कटिंग का मतलब थोड़ा सा लंबा देखने को मिलता है, और टेपर पॉइंट का मतलब उसके ऊपर टेपिंग होता है। That's clear. ये आपकी सारी की सारी चीजें आपके सामने छाप के रख दी। sutures के ऊपर बनने वाले तमाम क्वेश्चन, कौन सा sutures किस टाइप में आता है, कैसे याद करने का अच्छा तरीका, जिसमें जी आएंगे वो घुल जाएंगे, जिसमें जी नहीं आएगा वो नहीं घुल के दिखाएंगे। क्लियर है? आई होप क्लास पसंद आई होगी। अच्छे से पढ़ते रहना, मस्त रहना है, मैक्सिमम लोगों तक क्लास को शेयर करके कनेक्ट, कनेक्ट करना है और क्लास के बाद कमेंट करना है। अच्छे से पढ़ते रहे, मस्त रहे, बने रहे उत्कर्ष परिवार के साथ और कर दिखाएगा कुछ ऐसा कि दुनिया करना चाहे आपके जैसा। Thank you so much.